तो दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग होने वाला है सभी ऑपरेटरों के लिए, क्योंकि आज का वीडियो मैं बताने वाला हूं कि jcb जब गर्मी के दिनों में चलाते हैं तो ओवरहीट क्यों होता है। jcb overheat हो जाता है, टेम्परेचर हाई हो जाती है और काफ़ी गर्म हो जाता है। तो उस चीज़ से कैसे हम बचें, किन किन बातों का ध्यान रखें जिससे हमारा मशीन jcb जब चलाते हैं तो ओवरहीट ना हो, टेम्परेचर हाई ना हो। तो चलिए आज की वीडियो में वही बताने वाला हूं। तो मैं आप सबका भाई Sayul अंसारी और आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Sayul jcb op। तो चलिए दोस्तों, आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। आप चैनल पे नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखे हैं तो सब्सक्राइब कर लो मेरे भाई, क्योंकि ऐसे ही मैं jcb से रिलेटेड मेंटेनेंस के बारे में व्लॉग और काफ़ी अच्छी अच्छी बातें बताते रहता हूँ।
तो दोस्तों इसका कारण है कि पीछे का जब हम यूज़ करते हैं, बेखो जब चलाते हैं, बकेट चलाते हैं, तो उससे मशीन ज़्यादा हीट नहीं होती है। और जैसे ही हम loader यूज़ करना स्टार्ट करते हैं, 1-2 घंटे के अंदर आपका टेम्परेचर का जो लेवल है वो हाई होना चालू हो जाता है और मशीन ओवरहीट हो जाती है। इसका कारण ये है दोस्तों कि जब भी हम जानते हैं कि पीछे का जब बेखो चलाते हैं, हम जब बकेट यूज़ करते हैं तो मशीन एक जगह स्थिर खड़ी रहती है स्टेबलाइज़र पे, और उसका जो आरपीएम होता है वो फिक्स करके हम चलाते हैं। चाहे आप 1300 के आरपीएम में चलाएं या फिर आप 1500 के आरपीएम में चलाएं या 1800 के आरपीएम में चलाएं, लेकिन वो जो आरपीएम है वो एक लेवल में फिक्स होता है और उसी आरपीएम में हम पीछे का जो बेखो है या बकेट है आप उसे चलाते हैं। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि आगे का loader चलाते वक्त उसका कोई भी आरपीएम फिक्स नहीं होता है। एक्सीलेटर पेडल पे जब हम पैर रखते हैं और जब हम लेवलिंग का काम करते हैं या तो फिर मट्टी हटाने का, मट्टी उठाने का, लोडिंग का काम करते हैं, तो उसका कोई भी आरपीएम फिक्स नहीं होता है। कभी कहीं ताकत वाला काम रहता है, कहीं कम ताकत वाला रहता है। तो जैसे ही उसका कभी हम एक्सीलेटर दबा के आरपीएम को हम 1800 के आरपीएम में कर देते हैं, कभी 2000 के आरपीएम में करते हैं, और कभी कभी क्या होता है कि 1300 के आरपीएम में। तो यही जो आरपीएम का उतार चढ़ाव होता है उससे क्या है कि इंजन पे लोड पड़ती है और इंजन ओवरहीट होती है। तो दोस्तों यहाँ तक तो आप सबको समझ में आ गया होगा कि इंजन जो है ओवरहीट क्यों होती है। अब हम बात करेंगे कि इसका उपाय क्या है, हम इसको ओवरहीट होने से, गर्म होने से कैसे बचाएं। तो चलिए वीडियो में बने रहें। हम
दोस्तों आपको कुछ ज़्यादा करना नहीं है, मैं आपको 5 टिप्स बताऊंगा। वो चीज़ को आप फॉलो करते हैं, वो चीज़ को आप काम करते हैं अगर, तो आपकी मशीन गर्मी के दिनों में भी 7 से 8 घंटा आप कंटिन्यू चला सकते हैं, आपका मशीन कभी ओवरहीट नहीं होगी। तो गलती आप करते क्या है चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट चीज़ होता है jcb में, जो कि इंजन को कूल रखता है, वो है दोस्तों
कूलेंट वाटर, ठीक है। jcb का ये जो रेडी वाटर है उसमें जानते हैं कि आप इसमें कूलेंट रहता है, तो इस चीज़ को आपको चेक करना होता है कि कूलेंट मेरा बराबर है कि नहीं। तो यहाँ से आपको कूलेंट चेक कर लें कि मेरा कूलेंट है कि नहीं। लेकिन लोग क्या करते हैं गलती इसमें दोस्तों कि कूलेंट की जगह सिर्फ रेडी वाटर में पानी ही पानी डाल देते हैं। तो दोस्तों ऐसा करना नहीं है। देखिए पानी डालते हैं तो वो ठंडे के मौसम में या तो बारिश के मौसम में वो तो एडजस्ट हो जाता है, उतना मशीन ओवरहीट नहीं होती है, वो कर लेता है एडजस्ट। लेकिन जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती है दोस्तों तो आपको कूलेंट आपको यूज़ करना है। यहाँ पे इसमें रेडी वाटर में आपको हम बता दें कि 16.5 से 17 लीटर कूलेंट बैठता है। तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे सिर्फ कूलेंट ही कूलेंट भर देना है। कूलेंट जो है ना दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल करता है jcb engine को ठंडा रखने में, तो आपको ये काम करनी है सबसे पहले। एक चीज़ दोस्तों कि अगर जब भी आप कूलेंट यूज़ करते हैं तो आपको जेन्युइन ही यूज़ करना है, क्योंकि मार्केट में बहुत सारे डुप्लीकेट कूलेंट भी यूज मतलब बिक रहे हैं, उसको यूज़ नहीं करना है। देखने में तो आपको सेम कूलेंट की तरह ही दिखेगा और वो कलर में वैसे ही आपको हरा हरा कलर देगा, लेकिन वो क्या है कि कूल नहीं कर पाएगा, इंजन को ठंडा नहीं रख पाएगा। तो हम हमेशा आपको बताते हैं कि jcb जो है बहुत बड़ी मशीन है और ये मशीनरी सामान में जब हम कोई भी इंजन में जब कुछ भी हम डालते हैं, चाहे कूलेंट हो या आयल हो या कोई सा भी पार्ट्स अगर अंदर का चीज़ चेंज करते हैं तो जेन्युइन यूज़ करें, कंपनी का यूज़ करें, डुप्लीकेट मार्केट का यूज़ ना करें। पहला पॉइंट ये हो गया दोस्तों। दूसरा जो सबसे मेन पॉइंट है वो है दोस्तों, इसके जस्ट नीचे जो ये आगे देख सकते हैं ये कूलर, तो ये कूलर भी है इसमें गर्म होने के कारण। देख सकते हैं यहाँ पे कैसे कचरा फंसा हुआ है, आपको शायद दिख रहा होगा, पंखी वंखी कचरा है यहाँ पे और मिट्टी भी है। तो इसका करना क्या है दोस्तों, जब भी आप सर्विसिंग करते हैं, यानी कि जब आप इसको मशीन को धुलवाने के लिए सर्विसिंग सेंटर पे जाते हैं तो आपको इसमें पानी मार के साफ़ करना है, क्योंकि दोस्तों क्या होता है कि ये जो इसमें है ना धूल मिट्टी कचरा फंस जाता है और ये ब्लॉक हो जाता है, जिससे इसमें एयर पास नहीं होता है और एयर पास ना होने के कारण ये मशीन को ठंडा हवा नहीं दे पाता है और हीट हो जाता है। तो ये दूसरा पॉइंट दोस्तों, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तीसरा जो सबसे मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आपको दिखाता हूँ दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, जिसको हम एयर क्लीनर बोलते हैं या तो प्री क्लीनर भी बोलते हैं या सेकेंडरी एयर फिल्टर भी बोलते हैं। तो दोस्तों इस चीज़ को भी काफ़ी लोग हल्के में ले रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को काफ़ी हल्के में ले रहे हैं और इस चीज़ को हल्के में लेना नहीं है, क्योंकि होता क्या है कि धूल मिट्टी जो है ना दोस्तों उसमें खींचता है यहाँ से। तो एयर क्लीनर के बारे में भी मैंने ऑलरेडी चैनल पर अपलोड कर लिया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, एयर क्लीनर का फुल डिटेल आपको मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पे इसको साफ़ करना होता है, डेली का डेली आपको यहाँ पे इसको साफ़ करना होता है दोस्तों। यही मिट्टी अगर जम जाता है तो यही मिट्टी आपको खींचता है और यहाँ पर जो एयर फिल्टर होता है यहाँ पर, तो इस एयर फिल्टर में जाके जमा होता है और वो चौकअप होने के बाद मशीन ओवरहीट हो जाती है। तो ये तीसरा सबसे मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है। और चौथी जो चीज़ है दोस्तों, जिसे हम बात किए अभी jcb के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे एक एयर फिल्टर होता है। तो पहले के मशीनों में क्या होता था कि इसको खोल के और इसमें से धूल मट्टी जो जमता था उसको हम पीट पीट के साफ़ करते थे चप्पल से या तो कहीं पे ऐसे पटक के साफ़ करके उसको लगा देते थे, उससे हमारा मशीन क्या है ओवरहीट होने से बचता था। लेकिन अभी के नए मॉडल मशीनों में क्या दिया गया है दोस्तों, अभी देख सकते हैं यहाँ पे एक स्टिकर लगा हुआ है और आपको हम दिखाते हैं नज़दीक से क्या लिखा हुआ है कि यहाँ पे जब तक केबिन के अंदर एयर क्लीनर बजर ना बजे तब तक कवर ना खोले, एलिमेंट को ना धोए, ना ही साफ़ करें, केवल बदलें। तो यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है कंपनी के द्वारा, यहाँ पे वार्निंग दिया गया है कि इस चीज़ को हाथ नहीं लगाना है। अभी के मशीनों में क्या हुआ है दोस्तों कि इसको खोलना नहीं होता है। जब भी ये बदलने का टाइम आएगा, जब चेंजिंग पीरियड आएगा तो jcb के अंदर जो मीटर होता है दोस्तों, यहाँ पे मीटर, तो उस मीटर में लाइट जल जाएगी कि आप एयर फिल्टर को चेंज कर लें, एयर फिल्टर काफ़ी तरह से ख़राब हो चुका है। तो इसको खोलना नहीं होता, ये तो अभी आसान कर दिया है। और पांचवी और आखिरी जो बात मैं बताने वाला हूँ दोस्तों वो होता है इंजन ऑयल, ठीक है। तो सुबह सुबह आप ये इंजन ऑयल का गेज के भी चेक कर लें निकाल के कि लेवल में है कि नहीं, क्योंकि इंजन ऑयल से भी मशीन गर्म होती है अगर कम है तो। अगर आपके jcb में इंजन में इंजन ऑयल कम है तो मशीन हीट होगी ही दोस्तों, क्योंकि इंजन ऑयल जो है ना वो jcb के अंदर, जैसे इंसान के अंदर खून होता है, ब्लड होता है, वैसे ही ये jcb के अंदर इंजन ऑयल ब्लड का काम करता है, खून का काम करता है। तो दोस्तों क्या होता है कि जैसे इंसान के अंदर खून की कमी होने के बाद उसका ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, बीपी हाई हो जाता है और वो काफ़ी गर्म हो जाता है और चिड़चिड़ापन आता है, वैसे ही इसमें भी अगर इंजन ऑयल कम है तो दोस्तों आपका मशीन भी हीट होने का कारण हो सकता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, गर्मी के दिनों में ये अक्सर होता है ओवर हीट होने का कारण। तो ये 5 चीज़ आप फॉलो करें। उम्मीद करता हूँ आप सबको जानकारी मिली होगी इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक कर दें और अच्छे से कमेंट कर दें वीडियो कैसा लगा। थोड़ा वीडियो लंबा हुआ होगा लेकिन आप लास्ट तक बने होंगे तो उम्मीद करता हूँ आप सबको पूरा समझ में आ गया होगा।